जोवनेस केपलर दोस्तो जोवनेस केपलर बहुत दीजाने मने अस्ट्रोनॉमर, मैथेमेटिशन और अस्ट्रोलोजर थे उनका जनम 1571 में हुआ था और किसी कारणवर 1630 में उनकी मृत्य हो गए 17th century के scientific revolution के दोरान केपलर एक महतोपूर्ण व्यक्ति थे दोस्तो वे सबसे जाने जाते हैं उनके law of planetary motions और उनके books Astronomia Nova, Harmonices Mundi, Epitome Astronomia Copernicus इनके लिए जोवनेस केपलर के कामों ने ही Newton's theory of universal gravitation को आधार दिया केपलर अपने नए astronomy को celestial physics के नाम से ही डिस्क्राइब करते थे